Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों UP LT GREAD 2018 में जितने भी क्वेश्चंस physical education के पूछे गए हैं उसका हल मैं इस वीडियो में बता रही हूँ। 120 क्वेश्चंस को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, 40-40 क्वेश्चंस का। यह पार्ट नंबर थ्री है। एंड दोस्तों यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे वो K V S, N V S, T G T, P G T, L T, U G C NET, किसी भी स्टेट का हो, इस सब का सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज के बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि ओलंपिक आदर्श वाक्य में फोर्टियस का अर्थ है। जैसा कि दोस्तों ओलंपिक आदर्श वाक्य है सीटियस अल्टियस फोर्टियस, यानी और तेज और ऊंचा और बलशाली, यानी यहाँ पे फोर्टियस का अर्थ है शक्तिशाली यानी बलशाली। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सीखने का नियम नहीं है? तैयारी का नियम, प्रभाव का नियम, प्रतिक्रिया का नियम, अभ्यास का नियम। तो दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि थॉर्नडाइक ने सीखने के तीन नियम दिए हैं, तैयारी का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। ठीक है, तो यहाँ पे ये तीनों है, बट प्रतिक्रिया का नियम नहीं है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए है सरप्लस एनर्जी थ्योरी, यानी कि अतिरिक्त शक्ति की धारणा किसने दिया है दोस्तों? इसको दिया है हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर ने, जबकि यहाँ पे क्या दिया है? कार्ल ग्रूस। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए ही आपका गलत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। एंड कैथेटिक थ्योरी किसने दिया है? यानी रेचन विरेचन धारणा अरस्तु, ये सही है। रिकैपिचुलेटरी थ्योरी यानी कि पुनः अवलोकन धारणा किसने दिया है? स्टेनली हॉल, ये भी सही है। इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी किसने दिया है? यानी मूल प्रवृत्ति की धारणा, इसको दिया है मैकडूगल ने, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे गलत है, यानी कि सही कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एंडोमोर्फ की विशेषता है। जैसा कि दोस्तों शेल्डन ने बॉडी टाइप को कितने भागों में बांटा है?
कितने टाइप में बांटा है? एंडोमोर्फ, मेसोमोर्फ, एक्टोमोर्फ। तो एंडोमोर्फ कैसा होता है? मोटा, अधिक खाने वाला, मिलनसार, यानी कि शिथिल व वसायुक्त होता है, ठीक है, गोलयुक्त आकार का होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था दोस्तों? ये सब भी आपको पता है, कोहलर ने किया था चिंपैंजी पर, सुल्तान नामक चिंपैंजी पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि सिंगल लीग प्रतियोगिता में आठ टीमें भाग ले रही हैं तो कितने मैच खेले जाएंगे? तो दोस्तों सिंगल, सबसे पहले देखेंगे कि सिंगल लीग का सूत्र क्या होता है निकालने का। तो उसका सूत्र होता है N N minus one upon two. तो क्या हो जाएगा? आठ, आठ माइनस वन अपान टू, आठ में से एक घटा देंगे सात हो जाएगा, आठ गुणे सात अपान टू यानी छप्पन अपान टू यानी अट्ठाईस बचेगा, ठीक है। यानी कि यदि सिंगल लीग प्रतियोगिता में आठ टीमें भाग ले रही हैं तो कितने मैच खेले जाएंगे? अट्ठाईस मैच खेले जाएंगे, ठीक है। वहीं पे डबल लीग पूछता दोस्तों तो आपका छप्पन हो जाता, डबल लीग पूछता तो डबल लीग में सूत्र क्या हो जाएगा? एन एन माइनस वन, और सिंगल लीग में क्या होगा? N N minus one upon two, यानी अपान टू बस हटा देंगे, वो डबल लीग का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें आपको देखना है। ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का अध्ययन, ये तो सही है। आर्थोलॉजी संधियों यानी जोड़ों का अध्ययन, ये भी सही है। मायोलॉजी पेशियों का अध्ययन, ये भी सही है। न्यूरोलॉजी ये हमारे ब्रेन का अध्ययन होता है, यानी कि यहाँ पे अंत अवयव दिया है, ये आपका गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिक से अधिक श्वास बाहर निकालने के उपरांत फेफड़ों में बची हुई वायु की मात्रा को क्या कहते हैं? रिसिड्यूअल वॉल्यूम कहते हैं, अपशिष्ट वायु कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। दोस्तों वाइटल कैपेसिटी क्या है, टाइडल वॉल्यूम क्या है, रेसिड्यूअल एयर क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री एयर क्या है, सप्लीमेंट्री एयर क्या है एंड टोटल लंग कैपेसिटी क्या है, इसमें मैं वीडियो बना चुकी हूँ। इसको आप एनाटॉमी फिजियोलॉजी की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन निम्न में से कौन बाल एंड साकेट जोड़ है? दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, हमारा कंधा और कुल्हा ये बाल एंड साकेट जोड़ में आता है, जिसमें एक दूसरे से फंसा रहता है, ठीक है, कटोरे नुमा आकृति से। तो यहाँ पे कंधा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सिंगल लेग पद्धति में सत्रह टीमें भाग ले रही हैं, तो साइक्लिक विधि में चक्रों की संख्या क्या होगी? तो दोस्तों चक्रों की संख्या ज्ञात करने के लिए सिंगल लीग में यदि सम संख्या है तो एन माइनस वन होता है और विषम संख्या है तो सीधे एन होता है, यानी जितना संख्या होता है उतना ही चक्र होता है। तो यहाँ पे विषम संख्या सत्रह है, तो यानी कि राउंड की संख्या भी सत्रह ही होगी। यहाँ ऑप्शन में कोई सत्रह नहीं दिया है तो ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं सही हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कुछ व्यक्तियों का समूह एक साथ किसी सार्वजनिक कार्य के उद्देश्य से जुड़ते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? संगठन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंधन के प्रशासकीय सिद्धांत को किसने विकसित किया? इसको विकसित किया हेनरी फेयाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिफिलिस के लिए कारक अभिकर्मक है। तो सिफिलिस के लिए क्या कारक अभिकर्मक है? ट्रेपोनुमा पैलिडम। ठीक है, ट्रेपोनुमा पैलिडम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसा का प्रति ग्राम शरीर को कितनी कैलोरी प्रदान करता है? तो वसा का प्रति ग्राम जो है शरीर को कितनी कैलोरी प्रदान करता है? 9 कैलोरी। वहीं पे कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन कितना करता है? 4.1 कैलोरी, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ए विटामिन डी सनलाइट, ये आपका सही है। बी है बी वन थायमिन, ये आपका ये भी सही है। सी है बी टू राइबोफ्लेविन, ये भी सभी है, सही है। एंड डी है बी थ्री, जो रिकेट्स दिया है ये गलत है, रिकेट्स आपका विटामिन डी होगा, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो 1920 में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, मेटाबॉलिज्म का संबंध किस तंत्र से है दोस्तों? तो पाचन तंत्र से है। दोस्तों मेटाबॉलिज्म प्रोसेस क्या है, एनाबॉलिज्म क्या है, कैटाबॉलिज्म क्या है, इसके बारे में वीडियो बना चुकी हूँ, इसको एनाटॉमी एवं फिजियोलॉजी के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटी रिकेटिक विटामिन किसे कहते हैं, यानी प्राकृतिक विटामिन किसे कहते हैं? तो आपका vitamin D anti rachitic vitamin कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम के दौरान मांसपेशियों के सिकुड़न को किसके उपभोग द्वारा रोका जा सकता है? ए है कम वसा वाला कैल्शियम युक्त आहार, ये भी सही है। पोटेशियम युक्त भोजन, ये भी सही है। बी कॉम्प्लेक्स विटामिन एवं जल, ये भी सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी सभी सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फुटबॉल खिलाड़ियों को लगने वाली बर्नर चोट को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो इसको स्टिंग, स्टिंगर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में डोपिंग टेस्ट शुरू किया गया दोस्तों? तो उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक में किया गया और सर्वप्रथम इसका प्रूफ कहाँ से पाया गया? तो 1960 में पाया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठंडे एवं गर्म जल को बारी बारी से शारीरिक शारीरिक चोट पर उपयोग करने को क्या कहते हैं? तो इसको गर्म ठंडा जल किसमें प्रयोग किया जाता है दोस्तों? कंट्रास्ट बाथ में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है कोण संधि यानी हिंज ज्वाइंट, जो एक तरफ ही दरवाजे की तरफ खुलता है, के परिप्रेक्ष्य में निम्न में से कौन सी गति सही है? अपवर्तन यानी एबडक्शन, अभिवर्तन यानी कि एडक्शन, यानी कि बाह यानी हाथ को ऊपर उठाना और शरीर की तरफ करना, ये आपका दोनों गति नहीं होगा हिंज ज्वाइंट में, क्योंकि यह एक तरफ ही खुलता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है, ना तो ए होगा ना तो न तो एक होगा ना टू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्वितीय प्रकार के लीवर के परिप्रेक्ष्य में निम्न में से कौन सा कथन सही है दोस्तों? जैसा कि मैं बता चुकी हूँ दोस्तों कि प्रथम प्रकार के लीवर में एक्सिस बीच में होगा, द्वितीय प्रकार के लीवर में प्रतिरोध यानी रेसिस्टेंस बीच में होगा और तृतीय प्रकार के लीवर में फोर्स यानी बल बीच में होगा। यहाँ पे क्या पूछा है, द्वितीय प्रकार के लीवर में कौन सा बीच में होगा दोस्तों? प्रतिरोध। तो यहाँ पे कौन सही हो जाएगा? यहाँ पे केवल एक सही होगा, आलम्ब यानी और बल के मध्य प्रतिरोध स्थित रहता है। ठीक है, केवल एक सही होगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है एफ पी एस में बल का मात्रक क्या होगा? ठीक है दोस्तों, एफ पी एस का फुल फॉर्म होता है फुट पाउंड सेकेंड। तो एफ पी एस में बल का मात्रक क्या होगा? पाउंडल होगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है गति विज्ञान यानी किनसियोलॉजी के जनक हैं, तो कौन है? अरस्तु हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है अपाकुंचन यानी प्रोटेक्शन और आकुंचन यानी रिट्रैक्शन किसमें होता है? तो हमारे कंधों में होता है, कंधे को आगे करना और पीछे करना। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है हैंग तकनीक किससे संबंधित है? तो हैंग तकनीक किससे संबंधित है दोस्तों? लंबी कूद से। इन लंबी कूद, ऊंची कूद, इन सभी की तकनीक को मैं बता चुकी हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सही मिलान करना है आपको। जैसा कि ऊंची कूद किससे रिलेटेड है दोस्तों? स्ट्रेडल रूल से, तो ए का टू हो जाएगा। एंड लंबी कूद किससे रिलेटेड है? हैंग स्टाइल से, तो वो बी का वन हो जाएगा। एंड फर्राटा दौड़ किससे रिलेटेड है? तो शोल्डर श्रंग से। ठीक है, तो सी का फोर हो जाएगा। भाला फेंक किससे रिलेटेड है? रियर क्रॉस स्टेप से, तो डी का थ्री हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा शब्द हॉकी के खेल से संबंधित है? जैसा कि आप सबको पता है बुली, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी लाइन कबड्डी से संबंधित नहीं है? End line, bonus line, baulk line and attack line. जबकि end line, bonus line, baulk line तीनों कबड्डी से रिलेटेड है, जबकि अटैक लाइन कबड्डी से रिलेटेड नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ए वॉलीबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट है, आपको सही उत्तर चयन करना है, सही मिलान करना है। जैसे कि लिबरो किससे रिलेटेड है दोस्तों? लिबरो है वॉलीबॉल से संबंधित, थ्री हो जाएगा। एंड स्टॉप बोर्ड किसमें होता है दोस्तों? ट्रैक एंड फील्ड इवेंट में, ठीक है, यानी जैसे कि गोला फेंक में, शॉट पुट में। बी का फोर हो जाएगा। एंड लेट शब्द किसमें प्रयोग होता है दोस्तों? बैडमिंटन में, सी का वन हो जाएगा। एंड फास्ट ब्रेक शब्द किसमें प्रयोग होता है दोस्तों? बास्केटबॉल में, तो डी का टू हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसमें आपको देखना है कौन सुमेलित नहीं है। 110 मीटर हर्डल पुरुष, ये सही है। 50 किमी रेस वा, रन वाक महिला, ये गलत है, क्योंकि महिलाओं के लिए 20 किमी और पुरुषों के लिए 50 किमी होता है, तो यह 50 किमी पुरुषों के लिए है, महिलाओं के लिए नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। एंड 3000 मीटर स्टीपल चेज यानी पानी बाधा दौड़ पुरुष महिला दोनों के लिए होता है, ये सही है। हेप्टाथलॉन जो होता है महिला के लिए होता है, ये भी सही है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, सही उत्तर का चयन करना है। दोस्तों एलटी ग्रेड में बार बार सही उत्तर का मिलान करने के लिए यानी कूट का प्रयोग दिया है बहुत ज्यादा क्वेश्चंस में। तो जैसे कि पद्मासन है, तो पद्मासन के लिए मुद्रा क्या होगा? लोटस मुद्रा, ए का वन ही हो जाएगा। एंड सर्वांगासन में शोल्डर स्टैंड मुद्रा, तो बी का थ्री हो जाएगा। एंड मकरासन, मकरासन जो होता है उसका मगरमच्छ मुद्रा हो जाएगा, सी का टू हो जाएगा। एंड भुजंगासन का कोबरा मुद्रा हो जाएगा, यानी डी का फोर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। फिर आपको सही कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चयन करना है। जैसा कि दोस्तों मध्य गली खो खो कितना होता है? 30 सेंटीमीटर, तो ए का टू हो जाएगा, ठीक है। एंड गोल लाइन हॉकी पचहत्तर एम एम यानी कि साढ़े सात सेंटीमीटर होता है, तो बी का वन हो जाएगा। एंड साइड लाइन फुटबॉल कितना होता है दोस्तों? पाँच इंच यानी कि साढ़े बारह सेंटीमीटर, तो सी का फोर हो जाएगा। एंड डी है रनवे आर्ट्स जेवलिन, ये कितना होता है दोस्तों? सात सेंटीमीटर होता है, तो डी का थ्री हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी लाइन वॉलीबॉल से संबंधित है? तो कौन सा लाइन दोस्तों है? अटैक लाइन, ठीक है, अटैक लाइन वॉलीबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शटल कॉक का कुल वजन कितना होता है बैडमिंटन में दोस्तों? तो कितना होता है? चार दशमलव सात पाँच ग्राम से पाँच दशमलव पाँच zero gram. Option number D correct है। नेक्स्ट है स्कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है आपका। जैसे लॉबी, कबड्डी का लॉबी कितना होता है दोस्तों? एक मीटर होता है, ए का टू हो जाएगा। एंड रनवे, लंबी कूद का रनवे कितना होता है चौड़ाई? तो आपका one point two two metre होता है, ठीक है, तो बी का थ्री हो जाएगा। एंड रनवे जेवलिन थ्रो का कितना होता है? तो चार मीटर होता है। तो यहाँ पे चौड़ाई कितनी होती है रनवे की, जेवलिन थ्रो का चार मीटर, तो सी का फोर हो जाएगा। एंड साइड गैलरी बैडमिंटन कितना होता है? छियालीस सेंटीमीटर यानी जीरो दशमलव चार छह मीटर, डी का वन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिम्नास्टिक में फ्लोर व्यायाम मैट की माप होती है तो कितना होता है? बारह गुणे बारह मीटर। नेक्स्ट है लॉन टेनिस कोर्ट एकल की कुल लंबाई चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? लॉन टेनिस के लिए एकल के लिए लंबाई चौड़ाई होती है कोर्ट की अठहत्तर गुणे सत्ताईस feet. Option number B correct होगा। यहीं पे डबल के लिए पूछता तो हो जाता अठहत्तर गुणे छत्तीस फीट, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका UP LT GREAD 2018 के सभी क्वेश्चंस का सॉल्व। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ज्यादातर इसमें दोस्तों कूट वाले क्वेश्चंस की संख्या बहुत ज्यादा होता है। तो यही क्वेश्चन था आपके UP LT GREAD 2018 का, किस स्तर का क्वेश्चन पूछा गया है आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। और सिलेबस के अनुसार स्टडी करने के लिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस से बने रहिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।